जय हिंद साथियों, आप लोग ALP का फॉर्म नहीं भर रहे थे इसलिए कि लास्ट डेट का इंतज़ार कर रहे थे कि कब लास्ट डेट आए, उसके बाद में हम एनालिसिस कर लें कि कौन सा Safe zone है और कौन सा Danger zone है, उसके बाद ही फॉर्म फिल करें। तो आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि कौन सा फाइव ऐसा है Safe zone और कौन सा फाइव ऐसा Danger zone है जहां से आपको फॉर्म नहीं डालना चाहिए और जहां से आपको फॉर्म डालना चाहिए। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसा कि बता दें आप लोगों को कहाँ कितना फॉर्म पड़ा है, तो आज का डाटा है अट्ठारह फरवरी का। देखिए थोड़ा जल्दी बताएंगे यहाँ पे कि पटना में कितना फॉर्म पड़ा है, सोलह हज़ार प्लस फॉर्म पड़ा है। मुजफ्फरपुर में नौ हज़ार के अप्रोक्स और जम्मू में बहत्तर सौ के अप्रोक्स है। गोरखपुर में बीस हज़ार प्लस, गुवाहाटी सत्रह हज़ार और चंडीगढ़ इक्कीस हज़ार प्लस है, सिलीगुड़ी चौदह हज़ार प्लस, तिरुवनंतपुरम बाईस हज़ार प्लस है, जबकि चेन्नई छप छप्पन हज़ार प्लस है। और रांची की बात करें तो छब्बीस हज़ार प्लस है, मालदा में इकतालीस हज़ार प्लस, अजमेर इकसठ हज़ार प्लस, अहमदाबाद तिरसठ हज़ार प्लस, भुवनेश्वर जो है यहाँ पे देख लीजिए बहत्तर हज़ार प्लस, भोपाल में इक्यासी हज़ार प्लस, इलाहाबाद में अस्सी हज़ार प्लस और कोलकाता में सत्तर हज़ार प्लस, बेंगलुरु में बारह हज़ार प्लस, ठीक है, एक लाख उनतीस हज़ार प्लस, ठीक है, बेंगलुरु में एक लाख उनतीस हज़ार प्लस है। और उसके बाद में मुंबई की बात करें तो मुंबई में एक लाख अट्ठाईस हज़ार प्लस, सिकंदराबाद में तीन लाख के अप्रोक्स, बिलासपुर में तीन लाख चार हज़ार फॉर्म पड़े हैं। और आपको अभी बता दें यहाँ पे जो है Safe zone क्या रहने वाला, Danger zone क्या रहने वाला है। तो ये जो है Danger zone आप लोगों के लिए रहना रहने वाला है गोरखपुर, उस सेकंड नंबर पे चंडीगढ़, फिर पटना है, मुजफ्फरपुर है, फिर उसके बाद जम्मू है। क्यों? क्योंकि यहाँ गोरखपुर में उनतीस सीट पर कंपटीशन है, ठीक है, सी बी टी टू के लिए। और चंडीगढ़ में भी उनतीस है, पटना में भी उनतीस है, मुजफ्फरपुर में छब छब्बीस है और जम्मू में सत्ताईस है। यानी कि आपका ये सी बी टी टू में जाने के लिए आपको उनतीस लड़कों, उनतीस उनतीस जो है एस्पिरेंट, उनसे फाइट करना है आपको, तभी आप जाके सी बी टी टू में बैठ सकते हैं, ठीक। और जो वही Safe zone है आपका, सिर्फ मालदा में ग्यारह से फाइट आपका रहेगा, ठीक है, ग्यारह से, और तिरुवनंतपुरम में बारह से, सिलीगुड़ी में तेरह से, और कर्नाटका में जो है तेरह से, और बिलासपुर में चौदह सीट पर कंपटीशन रहेगा, ठीक है। वैसे माना जाए तो ज़्यादा सेफ बिलासपुर है, क्योंकि वैकेंसी ज़्यादा है ना वहाँ पे, तो इसलिए आपके लिए ज़्यादा सेफ है। लेकिन अगर माना जाए एक्चुअल में कि सबसे ज़्यादा सेफ कौन सा है, तो आपका वर्तमान में मालदा जोन है, ठीक है, क्योंकि ये वेस्ट बंगाल में पड़ता है और ये आपका बांग्लादेश से सीमा के आसपास ये पड़ता है मालदा। तो आरआरबी मालदा जोन जो है ज़्यादा दूर होने के कारण वहाँ पे लोग कम फॉर्म डालना प्रेफर करते हैं, क्योंकि सीबीटी का एग्ज़ाम और साइको टेस्ट जोन पे ही देना पड़ेगा, आपको मालूम होगा, ठीक है, इसीलिए वहाँ पे कम लोग जाते हैं। तो आप लोग अगर चुन सकते हैं इसको, अगर आप अच्छे हैं पढ़ने लिखने में चुन सकते हैं, ज़्यादा चांस है। और जो भी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को चाहिए आप लोग बिल्कुल कमेंट करिए, उसका जवाब मिलेगा, ठीक है। Thank you. चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।